हेलो भाइयों नमस्कार, फिर से आप सभी का स्वागत है Studycoach91 के यूट्यूब चैनल में। तो दोस्त आज के इस वीडियो में मैं एक लेटेस्ट जो है ऑफिशियली नोटिस दिखाने वाला हूँ जो कि यूपी गवर्नमेंट की तरफ से भेजी गई है। और यहाँ पर आप सभी लोग डेट देख सकते हैं इस नोटिस की 22 जनवरी 2022, यानी आज ही ये नोटिस जो है भेजी गई है, जारी की गई है सभी कॉलेजों के लिए, ठीक है। तो दोस्त आप सभी लोग इस वीडियो के साथ पूरा एंड तक बने रहिएगा। तो चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। तो भाइयों सबसे पहले आप सभी लोग इस नोटिस की प्रेषक देख सकते हैं किसके द्वारा ये नोटिस भेजी गई है। अवनीश कुमार अवस्थी जो कि अपर मुख्य सचिव हैं यूपी गवर्नमेंट के, ठीक है, उत्तर प्रदेश शासन के अपर मुख्य सचिव अवनीश कुमार अवस्थी जी के द्वारा ये नोटिस जो है भेजी गई है। दोस्तों अगर विषय की बात करें तो विषय दी गई है कोरोना संक्रमण की रोकथाम हेतु ग्रेडेड रिस्पॉन्स के संबंध में दिशा निर्देश, ठीक है। अब दोस्तों विस्तार से आप लोगों को देखते हैं और एक एक पॉइंट्स में समझाने की कोशिश करूंगा, ठीक है। कृपया कोरोना संक्रमण की रोकथाम हेतु ग्रेडेड रिस्पांस के संबंध में गृह अनुभाग तीन के आदेश संख्या सौ बटा जो भी है, ठीक है, आप सभी लोग देख लीजिए, दिनांक सोलह एक दो हज़ार बाईस का कृपया संदर्भ ग्रहण करें, जिसके द्वारा निर्गत दिशा निर्देशों के क्रम में उक्त संदर्भित आदेश के बिंदु संख्या दो में उल्लिखित सभी शैक्षणिक संस्थान दिनांक तेईस एक दो हज़ार बाईस तक पूर्णतया बंद रहने तथा शैक्षणिक संस्थानों द्वारा ऑनलाइन कक्षाएं जारी रखना सुनिश्चित करने के लिए जो है निर्देश निर्गत किए गए थे, ठीक है। दोस्त इसका मतलब है कि 16 तारीख को एक नोटिस जारी हुई थी जो कि यूपी गवर्नमेंट की तरफ से, और उसमें जो है क्या बताया गया था कि 23 तारीख तक, ठीक है, 23 जनवरी 2022 तक सभी कॉलेज जो हैं फिजिकली रूप से बंद रहेंगे, ठीक है, और जो पठन पाठन प्रक्रिया यानी कि पढ़ाई वगैरह वो ऑनलाइन माध्यम से कराई जाएगी, ठीक है। लेकिन दोस्तों आज 22 तारीख को एक और नोटिस आई इसी के ऊपर, ठीक है। यहाँ पर आप सभी लोग दूसरा पॉइंट देख लीजिए। इस संबंध में सम्यक विचारोपरांत यह निर्णय लिया गया है कि सभी शैक्षणिक संस्थान अब दिनांक तीस एक दो हज़ार बाईस तक बंद रहेंगे, परंतु ऑनलाइन कक्षाएं यथावत जारी रहेंगी। मतलब कि दोस्तों आप लोगों की जो कॉलेज जो है तेईस तारीख तक बंद थी उसकी डेट बढ़ करके तीस जनवरी 2022 हो गई है। तीस जनवरी तक आपका कॉलेज जो है फिजिकली रूप से बंद रहेगी, लेकिन आप लोगों की जो पढ़ाई वगैरह होगी वो ऑनलाइन कक्षाएँ जो है चलाई जाएंगी और ऑनलाइन जो है पढ़ाई की जाएगी। यहाँ पर आप सभी लोग जो है देख सकते हैं सिग्नेचर हुआ है अवनीश कुमार अवस्थी जो कर अपर मुख्य सचिव यूपी गवर्नमेंट के, ठीक है। तो दोस्तों यही जो है लेटेस्ट नोटिस आ रही है यूपी गवर्नमेंट की तरफ से। आप लोगों की जो छुट्टी थी उसकी डेट जो है बढ़ चुकी है, पहले जो है तेईस तारीख तक थी लेकिन अब जो है तीस जनवरी तक हो चुकी है सिंपल भाषा में, ठीक है। दोस्तों अगर आप सभी लोगों को ये बातें जो है समझ में आई हो, वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और हाँ दोस्त, चैनल पर नए हैं अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो आप सभी लोग सब्सक्राइब कर लीजिएगा लेटेस्ट अपडेट को पहले पाने के लिए। तो मिलते हैं फिर हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।